हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। तो देखिए, एमपीएससी का ही क्वेश्चन paper हम लोग सोल्व कर रहे थे। आठ फरवरी को जो एग्जाम कंडक्ट हुआ था, मैंने इसके दो पार्ट्स अपलोड कर दिए। अगर आप लोग नहीं देखे तो उनको देख लेना, एंड स्क्रीन पे मैं वो वीडियो लगा दूंगी। और देखिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, आप चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि जो आने वाले वीडियोस होते हैं उनका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। देखिए question, which of the following statement is not true regarding gemfibrozil. Gemfibrozil जो होता है एक फिब्रिक एसिड डेरिवेटिव्स में आता है, जो आप हाइपोलिपिडेमिक ड्रग्स पढ़ते हैं, ठीक है, हाइपोलिपिडेमिक लिपिडेमिक जो ड्रग्स पढ़ते हैं ना, उसमें आता है आपके फिब्रिक एसिड डेरिवेटिव्स आते हैं, जिसमें स्टैटिन्स आते हैं, आपके H M G को रिडक्टेज इनहिबिटर्स होते हैं, स्टैटिन्स आते हैं, ठीक है। जब उसका क्लासिफिकेशन देखते हैं तो उसमें एक आते हैं फिब्रिक एसिड डेरिवेटिव्स आते हैं, जिसमें आपका फिनोफिब्रेट, बीजाफिब्रेट, ये सब ड्रग आती है, और एक है जैमफिब्रोजिल भी आता है। तो ये क्या फिब्रिक एसिड डेरिवेटिव होता है। तो इसके बारे में कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है, not true, जो गलत है वो फाइंड आउट करना है आपने। ओके, अभी ऑप्शन देखिए, it is an agonist at P P A R F, P P A R alpha, ये अल्फा है, अल्फा न्यूक्लियर रिसेप्टर, तो बिल्कुल सही बात है। ये जो होते हैं फिब्रिक एसिड डेरिवेटिव जो होते हैं ना, ये P P A R alpha peroxisome proliferator activated receptor alpha जो होता है, इसको इसको मतलब कि एगोनिस्ट होते हैं इसके, ठीक है। नेक्स्ट है इस it markedly reduce circulating V L D L and triglyceride, तो ये भी सही है कि जो वी एल डी एल जो वेरी लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन और टी जी ट्राइग्लिसराइड जो है इसको रिड्यूस करते हैं। It decrease synthesis of lipoprotein lipase. देखिए जो फिब्रिक एसिड डेरिवेटिव्स होते हैं तो ये क्या करते हैं, ये लिपोप्रोटीन लाइपेज को एक्टिवेट करते हैं, ठीक है, ये एक्टिवेट करते हैं लिपोप्रोटीन लाइपेज को, तो इसकी सिंथेसिस को डिक्रीज नहीं करते, यही गलत लिखा हुआ है। बाकी with statins it increase the chance of of myopathy, ठीक है, अगर जेमफिब्रोजिल को स्टैटिन्स के साथ में देते हैं, स्टैटिन्स जो आपके H M G को रिडक्टेज इनहिबिटर है उनके साथ में देते हैं, चांसेस ऑफ मायोपैथी, मायोपैथीज के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, ये बात बिल्कुल सही है। ओके, तो आपका आंसर इसमें क्या हो गया, आपको नो ट्रू, मतलब कि जो गलत है वो फाइंड आउट करना था, कौन सा गलत दिया हुआ है इसमें, ऑप्शन थ्री गलत दिया हुआ है। It decrease the synthesis of lipoprotein lipase, क्योंकि ये क्या करती है, P P A R F जो है, P P A R alpha जो है इसको एगोनिस्ट होती है, तो इससे क्या करते हैं, ये लिपोप्रोटीन लाइपेज के सिंथेसिस को एनहेंस करते हैं। ओके, तो आपका आंसर हो जाएगा option three. Okay, next question देखिए, which of the following statement is true regarding aminoglycoside antibiotic. Okay, aminoglycoside देखिए जब आप एमिनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक्स के बारे में पढ़ते हैं तो आपको शुरू शुरू में ही दिया हुआ है, कॉमन प्रॉपर्टीज दी हुई है, जैसे आपके आपके पास अगर केडीटी की बुक है तो कॉमन प्रॉपर्टीज दी हुई है आपको एमिनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक, वहीं से क्वेश्चन है, ठीक है। तो उसमें बहुत सारी प्रॉपर्टीज हैं एमिनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक्स की, ये बैक्टीरिसाइडल होती है, ठीक है, क्या होती है, बैक्टीरिसाइडल। देखो फर्स्ट ऑप्शन में आपको दिया, आपको पहले तो देख लीजिए क्या फाइंड आउट करना है आपको कि हमें फॉलोइंग स्टेटमेंट इज ट्रू, सही कौन सी है वो बतानी है। ओके, आप देखिए aminoglycoside antibiotic are bacteriostatic, these are bactericidal not bacteriostatic, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपका कट गया, ट्रू नहीं है, क्योंकि एमिनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक क्या होती है, बैक्टीरिसाइडल होती है।
Aminoglycoside antibiotic are more active in alkaline medium, तो बिल्कुल सही बात है। जो एमिनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक होती है ये क्या होती है, अल्कलाइन मीडियम में ही एक्टिव होती है, ज़्यादा एक्टिव होती है अल्कलाइन मीडियम में, तो आपका ये बिल्कुल सही बात दिया हुआ है। नेक्स्ट है anaerobic bacteria are more sensitive to aminoglycoside antibiotic, तो बिल्कुल गलत बात है कि ये जो एमिनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक होती है ये एनारोब्स को इनिबिट नहीं करती, ठीक है, तो एनारोब्स जो है वो सेंसिटिव नहीं होते, तो ये स्टेटमेंट जो है ये सही नहीं है। बाकी aminoglycoside, aminoglycoside antibiotic interfere with cell division of bacteria, तो सेल डिवीजन से इंटरफेयर नहीं करती, क्या करती है, प्रोटीन सिंथेसिस को इनिबिट करती है। क्या करती है, प्रोटीन सिंथेसिस को इनिबिट करती है ये एमिनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक। ओके, तो ये भी आपका गलत दिया हुआ है, तो आपने बताना था कौन सा ट्रू है, तो ट्रू हो जाएगा aminoglycoside antibiotics are more active in alkaline medium, option two आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। ओके, और कौन कौन से एमिनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक होती है आपको, इसमें एक सिस्टमिक होती है और एक टॉपिकल होती है। टॉपिकल में फ्रेमाइसिटिन होती है, एक नियोमाइसिन होती है। सिस्टमिक में आपकी जैसे स्ट्रिप्टोमाइसिन, जेंटामाइसिन होती है, कैनामाइसिन, टोब्रामाइसिन होती है, एमिकैसिन, सिसोमिसिन और नेटिलमिसिन, ये सब आपकी जो है एमिनोग्लाइकोसाइड एंटीबायोटिक्स होती है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, देखिए ivermectin exerts its anthelmintic action through. अब देखिए आइवरमेक्टिन कहाँ पढ़ते हैं, जब आप लोग ये वैसे बता ही दिया एंथेलमेंटिक एक्शन लिखा हो तो एंथेलमेंटिक्स जो आप लोग पढ़ते हैं ना उसमें आपकी आइवरमेक्टिन आती है। तो इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन के ऊपर क्वेश्चन है, तो इसका जो, जो एंथेलमेंटिक एक्शन होता है वो कैसे होता है, देखिए active, activation of glycine gated chloride channel, तो ग्लाइसिन गेटेड क्लोराइड चैनल को एक्टिवेट नहीं करती, क्या करती है, glutamate gated chloride, chloride channels जो होते हैं उनको एक्टिवेट करती है। तो देखिए ऑप्शन टू में ही आपको दिया हुआ है activation of glutamate gated chloride channel, बिल्कुल सही बात है। क्या करती है आइवरमेक्टिन, क्या करती है, ग्लूटामेट गेटेड क्लोराइड चैनल को एक्टिवेट करती है। आपका ऑप्शन टू बिल्कुल राइट हो जाएगा। बाकी activation of nicotinic cholinergic receptors, तो ये जो निकोटिनिक कोलिनर्जिक रिसेप्टर्स को जो एक्टिवेट करते हैं वो पायरेंटल पेमोइट होती है। पायरेंटल पेमोइट जो होती है ना आपकी एंथेलमेंटिक ड्रग, वो ये काम करती है। और लीकेज ऑफ इंट्रासेलुलर कैल्शियम को जो ये करती है ये आपकी प्राजी क्वेंटल होती है, प्राजी क्वेंटल। ओके, तो आ, आपका वैसे सिंपल इसका आंसर ऑप्शन टू आपने ध्यान रखना है। ओके, नेक्स्ट है which category of ABC analysis consist of approximately seventy percent of expenditure ten percent of drug. तो अभी क्वेश्चन कहाँ से आया, जो आपका एबीसी एनालिसिस जो आप लोग पढ़ते हैं, देखिए इन्वेंट्री, इन्वेंट्री कंट्रोल की जब हम डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक पढ़ते हैं तो उसमें, उसमें हमारी एक एबीसी एनालिसिस होती है। तो एबीसी एनालिसिस की फुल फॉर्म भी इंपॉर्टेंट है, ऑलवेज बेटर कंट्रोल। तो इसमें आइटम्स जो होते हैं उनको डिवाइड करते हैं, A item, B item, C item. तो ए आइटम जो होते हैं वो कौन से होते हैं, टेन परसेंट ऑफ टोटल इन्वेंट्री को कवर करते हैं और सेवेंटी परसेंट जो बजट है उसे कंज्यूम करते हैं, मतलब कि बहुत ज़्यादा कॉस्टली आइटम्स होते हैं। ओके, जो ए आइटम्स होते हैं। और बी आइटम जो होते हैं ट्वेंटी परसेंट इन्वेंट्री को जो कवर करते हैं, ट्वेंटी परसेंट ही बजट कंज्यूम करते हैं। और जो सी आइटम होते हैं वो इनका अपोजिट होता है कि सेवेंटी परसेंट इन्वेंट्री को जो कवर करते हैं और टेन परसेंट जो है एक्सपेंडिचर होता है। ओके, तो अभी आपसे ये आपके एबीसी आइटम्स होते हैं। आपको पूछा है कि कौन सा कि देखिए अभी देखिए सेवेंटी परसेंट तो एक्सपेंडिचर है, टेन परसेंट ऑफ ड्रग्स, मतलब कि टेन परसेंट तो ये ये इन्वेंट्री जो है इन्वेंट्री का होते हैं, टेन परसेंट होते हैं ये आइटम, और सेवेंटी परसेंट एक्सपेंडिचर है, तो मतलब कि बहुत ही कॉस्टली आइटम्स है, मतलब कि ये ए आइटम्स की बात हो रही है। तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ऑप्शन वन हो जाएगा ए आइटम्स। ओके, तो मेरे हिसाब से आपको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट है which is important inventory control technique. Inventory की टेक्निक के ऊपर ही क्वेश्चन है, कौन सी टेक्निक है। क्वेश्चन देखिए, this is that is useful in determining how much to order, मतलब कि कितनी इन्वेंट्री ऑर्डर करनी है, तो ये कौन सी टेक्निक से पता लगता है। ABC analysis, VED, वेद एनालिसिस, वीईएन या ईओक्यू। तो ये आपकी होती है option four EOQ, economic order quantity, मतलब कि कितनी क्वांटिटी जो, कितना इन्वेंट्री जो है, how much of inventory is to be ordered, तो ये पता लगता है हमें ईओक्यू एनालिसिस से। आपका आंसर ऑप्शन फोर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है in ABC analysis A items are, तो वही क्वेश्चन देखिए एबीसी एनालिसिस का वही सेम क्वेश्चन आ गया। तो ए आइटम्स क्या होता है, मैंने आपको बताया था कि इनका जो एक्सपेंडिचर होता है, मतलब कि बजट होता है सेवेंटी परसेंट कंज्यूम करते हैं, और जो टोटल इन्वेंट्री का मतलब कि आइटम्स का ये टेन परसेंट होते हैं ना। तो अभी जो है आपके ऑप्शन देखिए, ये आपने ध्यान रखना है, मतलब कॉस्टली आइटम्स है ये। अभी ऑप्शन देखिए आप लोग दिया हुआ है ten to twenty percent of items and seventy to eighty percent of expenditure. Option A ही मेरे हिसाब से राइट है, बाकी वन टू टू परसेंट नहीं होगा, ये वन टू टू परसेंट भी नहीं होगा, और इसमें ninety to ninety five expenditure दे दिया, तो आपका आंसर जो है ऑप्शन वन हो जाएगा, है ना। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, option one, ten to twenty percent of item है, seventy to eighty percent of expenditure. Okay, next question है टीडीएम रेफर्स टू, तो बिल्कुल सिंपल है, थेरेप्यूटिक ड्रग मॉनिटरिंग जो होता है टीडीएम है ना। तो ऑप्शंस में देख लीजिए कौन से में थेरेप्यूटिक ड्रग मॉनिटरिंग दिया हुआ है, तो ये देखिए मेरे हिसाब से आपको थेरेप्यूटिक ड्रग जो है ऑप्शन थ्री में दिया हुआ है, थेरेप्यूटिक ड्रग मॉनिटरिंग। नेक्स्ट है which anti hypertensive drug is a direct renin inhibitor में जो आपके कायरन वाली ड्रग आती है, जैसे एलिस्कायरन हो गई है ना, तो ये भी आपको बहुत अच्छे से पता है, ऑप्शन थ्री हो जाएगा एलिस्कायरन। नेक्स्ट है which of the following is a S G L T two inhibitor, है ना। ये क्वेश्चन मैंने आपसे कल पूछा भी था, आपका जो है आंसर भी बिल्कुल सही आया था, है ना। तो लेकिन इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देंगे क्योंकि एक एक क्वेश्चन हो रहा है जो इसके मैकेनिज्म से था, इसलिए इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर लेते हैं। देखिए S G L T two inhibitors में आपका जो इसका आंसर तो देख लीजिए कौन सा होगा, आपको सीटाग्लिप्टिन दिया है, वोग्लीबायोस दिया है, पायोग्लिटाजोन, डेपाग्लिफ्लोजिन, तो आपका जो है ऑप्शन फोर हो जाएगा। जो ग्लीफ्लोजिन वाले होते हैं ना वो आपके होते हैं S G L T two inhibitors होते हैं, तो आपका आंसर तो हो जाएगा ऑप्शन फोर हो जाएगा, है ना। और बाकी देखिए इसमें एक बार देख लीजिए S G L T two inhibitors जो होते हैं इनमें ग्लीफ्लोजिन या फ्लोजिन वाली ड्रग्स आती है, are a class of medication that modulate sodium glucose transport protein. S G L T का मतलब है सोडियम ग्लूकोज ट्रांसपोर्ट प्रोटीन जो है नेफ्रॉन्स में, जो किडनी की जो फंक्शनल यूनिट होते हैं नेफ्रॉन, वहाँ पर इसको मॉड्यूलेट करते हैं। दे एक्ट बाय इनिबिटिंग, तो ये क्या करते हैं, S G L T two को इनिबिट करते हैं, ठीक है। जो आपके ग्लीफ्लोजिन क्या करते हैं, सोडियम ग्लूकोज ट्रांसपोर्ट प्रोटीन टू को इनिबिट करेंगे। इसको इनिबिट करने से क्या होता है, देखिए, और ये जो इनिबिटर्स होते हैं ये हमें पता ही है टाइप टू डायबिटीज मेलिटस में यूज होते हैं। और इसमें देखिए S G L T two major transport proteins होती है, ये क्या करती है, जो रीअब्जॉर्ब कराएगी ग्लोमेरुलर फिल्टरेशन, फिल्ट्रेशन होता है वहाँ पर जो ग्लूकोज होता है ना उसको सर्कुलेशन में वापस से रीअब्जॉर्ब कराती है और रिस्पॉन्सिबल होती है 90 परसेंट ऑफ किडनीज के ग्लूकोज के एब्जॉर्प्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। अभी इसको इनिबिट कर देंगे तो ग्लूकोज जो है रीअब्जॉर्ब नहीं होगा और यूरिन के थ्रू एक्सक्रीट आउट हो जाएगा, है ना, ग्लूकोज ब्लड में कम हो जाएगा। यही हमें डायबिटीज मेलिटस में करना होता है, ग्लूकोज को कम कराना होता है ना। तो आपको मेरे हिसाब से क्लियर हो गया। बाय इनिबिटिंग S G L T two तो gliflozin prevent the kidneys reuptake of glucose, ठीक है, from the glomerular filtrate and subsequently lower glucose level in the blood, ठीक है। तो इससे ग्लूकोज का लेवल ब्लड में कम हो जाएगा और promote the excretion of glucose in the urine में ग्लूकोज का एक्सक्रीशन को प्रमोट करेंगे। तो ये आपके S G L T two inhibitors की सारी कहानी है, मेरे हिसाब से आपको क्लियर हो गया। ग्लीफ्लोजिन वाली आप इसमें ड्रग आती है, कौन कौन से नाम है देख लीजिए, कैनाग्लीफ्लोजिन आता है, डापाग्लीफ्लोजिन, एम्पाग्लीफ्लोजिन, एर्टुग्लीफ्लोजिन, इप्राग्लीफ्लोजिन, लोसियोग्लीफ्लोजिन। तो आपको ऑप्शंस में डापाग्लीफ्लोजिन दिया हुआ था, ओके। तो अभी देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी देखिए अब इसके ऊपर पूछा हुआ डापाग्लीफ्लोजिन है ना, कोज हाइपोग्लाइसीमिया बाय, तो ये देखिए S G L T two inhibitor है, हमें पता है हाइपोग्लाइसीमिया करते हैं तो कैसे करते हैं, मैंने अभी आपको बता दिया क्या करते हैं कि रीअब्जॉर्प्शन जो होता है ग्लूकोज का वो नहीं होगा, क्योंकि S G L T two क्या कराते हैं, ग्लूकोज को रीअब्जॉर्ब कराते हैं, तो रीअब्जॉर्प्शन नहीं होगा ग्लूकोज तक, ग्लूकोज जो यूरिन के थ्रू एक्सक्रीट आउट हो जाएगा। तो आप भी देखिए ऑप्शन इसके, ओके कैसे कराते हैं, increase glucose uptake in cells, inhibiting gluconeogenesis in liver and kidney, increase glucose excretion in urine, urine में ग्लूकोज के एक्सक्रीशन को ये इंक्रीज कराते हैं, बाकी सेंसिटाइज करते हैं इंसुलिन रिसेप्टर। तो आपका आंसर हो जाएगा option three, increase glucose excretion in urine, okay. I think clear है आप लोगों को, ऑप्शन थ्री इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा। Next, which of the following is used antidote for organophosphorus and carbamate poisoning, pesticides poisoning. देखिए ऑर्गेनोफॉस्फेट्स हो या कार्बामेट्स हो, ठीक है, तो इनकी पॉइजनिंग के लिए जो ड्रग देते हैं वो कौन सी होती है, वो होता है आपका एट्रोपिन देंगे, ओके, जो एंटीकोलिनर्जिक होता है आपका एट्रोपिन, ऑप्शन थ्री आपका राइट हो जाएगा, एट्रोपिन सल्फेट। नेक्स्ट है टेराटोजेनिसिटी का मतलब बताना है, सिंपल क्वेश्चन है। टेराटोजेनिसिटी क्या होती है, capacity of a drug to cause fetal, fetus जो होता है ना, फीटस एबनॉर्मेलिटी, फीटस में जो एबनॉर्मेलिटी कोज कराते हैं, जैसे आपका कॉमन एग्जांपल थैलिडोमाइड का हम लोग देखते हैं, थैलिडोमाइड जो होते हैं फोकोमीलिया कोज करा देते हैं, सील लाइक लिम्स जिसमें हो जाते हैं ना, टेराटोजेनिक इफेक्ट होता है थैलिडोमाइड का। तो सिंपल आपसे टेराटोजेनिसिटी क्या होती है, तो देख लीजिए ऑप्शन इसके।
बता दीजिए। Ability of a ability to cause defect in the foetus है ना, ऑप्शन फोर हो जाएगा राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन जिसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में देंगे। देखिए बाकी के क्वेश्चंस के लिए नेक्स्ट वीडियो लेके आऊंगी, ठीक है। अभी क्वेश्चन है आपका, which of the following oral hypoglycaemic does not enhance insulin के रिलीज को एनहेंस नहीं करती, वो आपने बतानी है। ग्लिपिजाइड, लैपाग्लिनाइड, प्रैनलिंटाइड या सीटाग्लिप्टन, ठीक है। चार ऑप्शन है, इसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे नए हैं तो मेरा आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करना। Okay, thank you.